कोरोना महामारी को लेकर lockdown में अन्य राज्यों में फंसे लाखों श्रमिक बिहार वापस लौट रहे हैं। सुपौल में भी हजारों की संख्या में मजदूर पहुंचे, लेकिन काम नहीं था। अब जिला प्रशासन quarantine सेंटरों पर श्रमिकों को जॉब कार्ड के जरिए हजारों मजदूरों को विभिन्न योजनाओं में लगाकर रोजगार मुहैया करा रहा है।
कोविड नाइन्टीन के दौरान मेरे ज़िले में अभी तक लगभग बीस हज़ार लोग आ चुके हैं जो विभिन्न प्रखंड quarantine में रह रहे हैं। लेबर डिपार्टमेंट के द्वारा और उद्योग विभाग के द्वारा सभी श्रमिकों का पहले सर्वेक्षण हम लोग करवा रहे हैं और जो भी स्किल्ड और अनस्किल्ड लेबर है, अगर राजमिस्त्री स्किल्ड में है और जो मजदूरी करते हैं उन सबों का सर्वेक्षण हम लोग करवा रहे हैं और जो लोग उसमें कार्य करने की इच्छा रखेंगे उनका हम लोग जॉब कार्ड वहीं केंद्र पर ही बनाने के इंतजाम रख रहे हैं और जो काम करना चाहेंगे quarantine अवधि के बाद अगर मेडिकल सर्टिफिकेट उनका मिल जाता है तो वे जहाँ चाहें हम लोग उनको काम स्थानीय तौर पर देने की व्यवस्था कर रहे हैं। आज की तिथि में हम लोग लगभग सत्ताईस हज़ार छः सौ छियासी मजदूरों को काम दिए हैं, जिसमें चार सौ चौंतीस योजनाओं पर अभी वर्तमान में काम चल रहा है, जो सार्वजनिक जगहों पर ट्रेडिशनल वाटर बॉडी जो हमारा होता है, पारंपरिक जल स्रोत की इकाई जो है, उसके अतिरिक्त हम लोग जल संरक्षण और ड्रॉट प्रूफिंग का कार्य पर भी मजदूर हमारे कार्य कर रहे हैं।
इन प्रवासी श्रमिकों को अब मनरेगा योजना में रोजगार मुहैया करवाने की दिशा में कार्य शुरू किए गए हैं। सुपौल जिले में पहुंचने वाले हजारों श्रमिक जो quarantine सेंटरों में अपना समय काट चुके हैं, उन्हें quarantine सेंटर में जॉब कार्ड उपलब्ध कराने के बाद जिला प्रशासन जिले में मनरेगा योजना में सत्ताईस हजार छह सौ छियासी मजदूरों को चार सौ चौंतीस अलग अलग योजनाओं में रोजगार में लगाया गया है, जिसमें सुपौल प्रखंड और राघोपुर प्रखंड में दर्जनों पोखर के खुदाई में हजारों मजदूर काम कर रहे हैं, जबकि कई इलाकों में नहर मरम्मती और मिट्टी सोलिंग सड़क का निर्माण कार्य में मजदूर काम करते दिखाई दे रहे हैं, जिससे कार्य में जुटे मजदूर न केवल खुश हैं बल्कि वो साफ कह रहे हैं कि सरकार से ऐसे ही काम और रोजगार उन्हें मिलता रहे तो पलायन नहीं करेंगे।
पेट चलना मुश्किल हो गया था सर, तो सरकार के द्वारा सर दिया गया योजना में हम लोग काम कर रहे हैं सर। एक सौ चौरानवे रुपया मजदूरी दिया जा रहा है सर, खाता में पेमेंट किया जा रहा है। अच्छा महसूस हो रहा है सर, खुशहाल हैं अभी।
तो इसी तरह अगर लगातार काम मिलेगा तो दिल्ली पंजाब नहीं जाइएगा,
जी नहीं, जाने का कोई जरूरी नहीं है सर।
यहीं रहिएगा।
जी।
तो अपने प्रदेश कहे जाइएगा दूसरे प्रदेश कमाने।
जी, अपने देश में अपने राज्य में सर काम मिलेगा तो फिर दूसरे स्टेट का जाए।
तो दूसरी तरफ जीविका दीदी कार्य में जुटे मजदूरों को सोशल डिस्टेंसिंग सरीखे का पाठ पढ़ाने में जुटे हैं।
मजदूरों सबको बोल रहे हैं जो दूरी बना के काम करने के लिए और सोशल डिस्टेंसिंग में रहने के लिए और मास्क लगा के रहने के लिए और घर जाने के बाद साबुन पानी से हाथ धोने के लिए, उसके बाद घर में कोई चीज़ में हाथ लगाने से पहले हाथ धो धो के बार बार हाथ धोने के लिए।
यहाँ जो मजदूरों को वर्क मिल रहा है तो वहाँ आप समझाने का भी प्रयास कर रहे हैं जीविका के माध्यम से।
हाँ, जीविका के माध्यम से हम लोग को प्रशिक्षण दिया गया है, हम लोग समझा रहे हैं।
जब अपने राज्य में ही रोजगार मिलेगा तो कोई मजदूर बाहर क्यों जाएगा। हम यही उम्मीद करते हैं कि lockdown के बाद भी इन मजदूरों को रोजगार के लिए बाहर ना जाना पड़े और बिहार की मेहनत बिहार की उन्नति में रंग लाएगी। सुपौल से रामचंद्र मेहता की रिपोर्ट, bihar tak.